हेलो, नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय। पिछले पंद्रह दिनों से jawan_movie की चर्चा हर तरफ आप लोगों ने सुनी होगी और सबसे मजाक की बात ये थी कि एक बुढ़ा, मेरा मतलब है हकला, इस जवान का रोल कर रहा था। मुझे ऐसा लगता है कि बॉलीवुड में ये मूवी कोई इतनी खास नहीं थी जितनी पेड यूट्यूबर्स ने इसकी पब्लिसिटी करी, क्योंकि जो बहुत सारे जिनके सब्सक्राइबर्स हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनका ये कोई सो कॉल्ड जेन्युइन रिव्यू नहीं था, क्योंकि सालों पहले भी एक ऐसी मूवी आई थी जिसका नाम था नायक, जिसके अभिनेता थे अनिल कपूर, जिसमें भी सेम यही दिखाया गया था कि आम जनता को किस तरीके से तकलीफ़ें पड़ती है, नेता क्या करते हैं, यही सो कॉल्ड सब्जेक्ट था। लेकिन इस बार ही इस सब्जेक्ट की इतनी सारी चर्चा क्यों? अब आइए इसको समझते हैं, इसके फालतू के फंडे और सो कॉल्ड पब्लिसिटी के चक्कर में लोगों ने क्या-क्या मूर्खता करी, उसके मैं आपको एग्जाम्पल देती हूँ। सबसे पहली बात कि बॉलीवुड उर्फ गटरवुड उर्फ चर्सीवुड को ये चीज़ें पता लग गई है कि अब साउथ की मूवीज़ के आगे इन लोगों की कौड़ी की कीमत रह चुकी है। इसलिए इन लोगों को एक चीज़ पता चल गई थी कि भले ही कमाओ एक रुपल्ली, लेकिन पब्लिसिटी में पचास रुपए डालकर ये दिखाओ कि हमने पाँच सौ रुपये कमाए हैं। आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं किस तरीके से पब्लिसिटी स्टंट आप लोगों को समझाने का प्रयास कर रही हूँ। आप लोग एक बात समझिए कि जो फिल्म के ट्रेलर में ना कुछ इतना दिखाया गया, ना इतना कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इस हकले दो कौड़ी के सो कॉल्ड किंग खान की कोई एक्टिंग या लुक था जिसके ऊपर लोग इतने फिदा हो गए। दूसरी बात कि चलो मान लीजिए कि हकला टैलेंटेड है, अभी हाल फिलहाल मान लीजिए, तो आज तक हकले की इतनी सारी मूवीज़ आई, तब आपने कभी भी ऐसे न्यूज़ सुने कि हकले के पोस्टर पर दूध चढ़ाया गया या हकले के जो आ, मतलब के अंदर जो उसका गेटअप दिखाया गया है उस गेटअप में लोग मूवी देखने के लिए गए, कहीं भी आपने सुना? नहीं। और अब ये दूध, मतलब दूध तो खैर था ही नहीं, ये, ये निकम्मे जो कमाते धमाते हैं नहीं, ये, ये निठल्ले क्या ही दूध चढ़ाएँगे किसी को, जो खुद अपने माँ बाप को पानी का ग्लास भर कर नहीं देते, ना भगवान के मंदिर जाते दो रुपए का दूध लेकर, वो इस हकले के फ़ोटो पर दूध चढ़ाएँगे। वो उसमें नाइन्टी परसेंट पानी था, लेकिन पब्लिसिटी स्टंट था, तो उसमें ये बताया गया कि शाहरुख खान के पोस्टर पर दूध चढ़ाया गया। और जैसे कि आप जानते हैं इस देश में मूर्खों की कमी तो है नहीं, तो मूर्खों में एक एक्साइटमेंट जाग गया कि ऐसा क्या होगा मूवी में। दूसरी बात कि जो निकम्मे दिन रात पंचर बनाते हैं, जिन लोगों के पास और कोई काम नहीं है और जो बीस पच्चीस पचास रुपए में बिक सकते हैं, ऐसे लोग, और मार्केट में ऐसे बहुत सारे लोग पड़े भी हैं, जिन लोगों को इन लोगों की जो पीआर टीम होती है, ठीक है, जो इन लोगों को कांटेक्ट करती है, जो लोकल यूट्यूबर्स होते हैं, उन लोगों को भी बताया जाता है कि इसका जेन्युइन सो कॉल्ड ऐसा रिव्यू आपको देना है, और इस तरीके से ये कुछ एक मूर्खों की हमारे पास जमात है जो ऐसे पट्टे वट्टे मारकर फिल्म देखने के लिए जाएंगे। तो अगर मैं ये जो मूर्ख है जो हकले की इस पिक्चर को इतनी प्रमोट कर रहे हैं कि सरकार को ये करना चाहिए, जो मीडिया नहीं कर सकी इतने सालों में वो इस हकले ने दो घंटे में कर दिया, तो मैं उन लोगों को पूछना चाहती हूँ कि ये हकले का जो गेटअप करके तुम लोग गए थे, तो क्या तुम पैडमैन मूवी जो इस देश में मतलब स्त्रियों की महावरी से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट था, तो क्या पैडमैन मूवी देखने के लिए तुम सब पैड पहनकर गए थे? मतलब तुम मूर्ख हो जन्मजात, ये तुम्हें बताने की ज़रूरत नहीं थी जो ये पट्टे वट्टे बांधकर तुम थिएटर में जैसे तुम्हारा बेसना लगा हो उस तरीके से जाकर फालतूगिरी कर रहे थे। मुझे इस देश की जनता पर हंसी आती है। और चलो शाहरुख खान तो मैं ऐसा मानती हूँ कि ही is very minded, क्योंकि उस हकले को पठान के समय से ही पता चल गया था कि वो पिट चुका है और ना उसकी मूवीज़ चलने वाली है। तो ये फालतू के एक नहीं होता मार्केट में, अगर आपको पता चलेगा टमाटर दो सौ रुपये हो गए, दो सौ रुपये हो गए, हर जगह एक ही बात चल रही है, दो सौ रुपये, दो सौ रुपये, टीवी ऑन करो वही, youtuber को ऑन करो वही, रील्स देखो वही, तो आप लोगों के दिमाग में ना वो चीज़ें चलने लगती है कि हाँ दो सौ रुपये महंगा है, दो सौ रुपये महंगा है, जबकि आतंकवादी आपके बच्चों को ठोक कर चले जाते हैं, उस चीज़ों की आप चर्चा नहीं करते हो। तो वो कहावत है ना, दिखाओ पर मत जाओ, अपनी अकल लगाओ, वो वाला सीन शाहरुख खान ने इस मूवी स्टंट में करके दिखा दिया। कोई इतना हाइप क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं थी, ना इतने लोग जो दिखाया गया था, ठीक है। जैसे मैंने बोला कि सिलेक्टेड मूर्खों का ना एक ग्रुप होता है, ठीक है, जो लड़कियां चिल्ला चिल्ला कर बोल रही थी वो उन्हीं जमातों में से एक थी जो दो पाँच रुपए के चक्कर में किसी भी फिल्म का कोई भी रिव्यू दे सकती है। अगर आज आप उनको बोलोगे कि हम तुझे दस हज़ार देंगे पाँच हज़ार की जगह और तू शाहरुख खान को गाली दे, तो ये निकम्मियाँ वो भी करेगी। और जो मूर्ख ये बोल रहे हैं ना कि नेता अपना सोच समझ कर चुने ये वो, उसके लिए हकले की मूवी को देखने की ज़रूरत नहीं है। लोगों को समझ में आती है कि नेता कैसा होना चाहिए, और जो नेता जैसा होना चाहिए ना वो देश की पसंद लोगों ने ऑलरेडी कर कर रखी है। उसके लिए बॉलीवुड के दो टके के भांडों के रिव्यू की या पिक्चर की कोई ज़रूरत नहीं है। शायद अनिल कपूर की मूवी देखने के बाद ही है ना कांग्रेस की सत्ता पलट गई थी, ये मुझे ऐसा लगता है। तो एक बार ये जो मूर्ख जो प्रजाति है ना वो वो मूवी भी एक बार देख ले ताकि उनको पता चले ये कोई नया कॉन्सेप्ट या कोई फंडा नहीं था। अब मैं आपको ये बात करूंगी कि इन लोगों ने देखा बाहुबली इतनी हिट हो गई, पुष्पा मूवी चल गई, आरआरआर को ऑस्कर तक मिल गया। तो हकले को पता चल गया कि मेरी आने वाली जो जमात है, इनफैक्ट ये जो सो कॉल्ड तीन जो खान है, ठीक है, इन निकम्मों को पता चल गया कि आने वाली उनकी पीढ़ी घर पर सिर्फ झाड़ू कटका ही लगाएगी। इस वजह से ये स्टंट करना बहुत ज़रूरी था। और जैसे मैंने बोला, इस देश में जितनी मूर्खों की संख्या है उतनी कहीं भी नहीं है, इसलिए मूर्खों ने ये स्टंट को सक्सेसफुल बनाया। अदरवाइज ये मूवी ने कोई इतना बिजनेस नहीं किया है। और इसका जो सच्चा बिजनेस का जो आंकड़ा है ना, वो सिर्फ इस फिल्म का डायरेक्टर और हकला ही जानते हैं। पब्लिक को सिर्फ मूर्ख बनाया जा रहा है ये बोलकर कि 800 करोड़ का बिजनेस कर दिया, 700 करोड़ का बिजनेस कर दिया। क्योंकि इस देश की जो जनता है वो इतनी भी गधी नहीं है जिनको समझ में ना आता हो। आप बॉलीवुड की कोई भी मूवी उठाकर देखोगे तो वो हमेशा साउथ की मूवीज से प्रेरणा लेकर डिट्टो टू डिट्टो इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ कैरेक्टर चेंज करने हैं, स्टोरी लाइन डायलॉग कुछ भी चेंज नहीं होता है। इसका मतलब हमारे डायरेक्टर से बहुत ज़्यादा टैलेंटेड साउथ के डायरेक्टर्स हैं जिनकी कॉपी पेस्ट कर कर ये निकम्मे बॉलीवुड में हिट जाते हैं। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि जो मूर्ख अभी भी ये समझ रहे हैं कि हकले की मूवी हिट हो गई, वो प्लीज़ एक बार है ना पानी से अपना मुंह धो ले। और मैं अभी भी बोल रही हूँ कि कि आप एक बार वापस ये चीज़ सोच कर देखना कि हकले की इतनी सारी मूवीज़ हिट थी, लेकिन तब ये नौटंकियाँ क्यों नहीं हुई, दूध चढ़ाया, पानी फेंका, पता नहीं क्या क्या। क्योंकि जिस तरीके से जो लड़का दूध चढ़ाने के लिए ऊपर चढ़ा था फोटो पर, मैं शत प्रतिशत बोल सकती हूँ कि वो निकम्मा ना अपने बाप के लिए ना एक दूध की थैली भी अफोर्ड नहीं कर सकता होगा। लेकिन जैसे मैंने बोला, मूर्खों की गिनती में इस देश का अव्वल नंबर है, तो इस वजह से ये मूवी का जो स्टंट करना चाह रहे थे ये बॉलीवुड के भांड, वो सक्सेस गया। अदरवाइज ऐसी 550 मूवीज़ बनी है जिसमें रियलिटी दिखाई गई है कि देश के नेता, कुछ एक नेता कैसे होते हैं, देश की जनता क्या होती है। और मुझे तो ऐसा लगता है कि एक मूवी ना बॉलीवुड के भांड, ठीक है, जो पार्टियों में जाकर क्या करते हैं और नई जो स्ट्रगलर लड़कियों का किस तरीके से मिसयूज़ किया जाता है, शारीरिक शोषण करके, उसके ऊपर एक मूवी ज़रूर बननी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। तो मैं ये भांड है जो हकला, मैं उसको बोलती हूँ कि एक मूवी ज़रा बनाओ उसके ऊपर, क्योंकि अब वैसे भी तेरी बेटी शायद लॉन्च हो रही है, ठीक, जैसे तेरे ठिकाने नहीं है थोबड़े के, फिर भी तू चल गया, हो सकता है तेरी बेटी भी हिट हो जाए। तो अब देखना वही है कि जो पंचर छाप इसके फ़ैन है वो पंचर छाप इसकी बेटी को हिट कराते हैं कि नहीं, अब देखना वही है।
तो जैसे मैंने बोला, दिखाओ पे मत जाओ, अपनी अकल लगाओ। शाहरुख खान ना कोने में बैठकर आज भी पठान और jawanmovie के लिए रो ही रहा है। जो ये हाइक जो क्रिएट किया है ना, ऐसा कुछ है नहीं। तो आप लोग निश्चिंत रहो, बगैर बोले ना ये कुत्ते ना बॉयकॉट हो ही चुके हैं। जो समाज में एक रुपए का कोई इनका योगदान होता नहीं है, जो समाज को ख़राब करने वाली मूवीज़ बनाते हैं, तो अब जनता समझ चुकी है। तो आप लोग निश्चिंत हो जाओ, ये फ्लॉप ही है। नमस्कार, वंदे मातरम, भारत माता की जय।